हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है और देखिए मैंने सर्दियों के कुछ फूलों के सीड्स मंगा ली हूँ अमेज़न से और जो जो फूल हमें पसंद आए फ्रेंड्स, मैं उनकी सीड्स मंगाई हूँ। वैसे विंटर सीजन में तो ढेरों सुंदर सुंदर कलर के खूबसूरत फूल जो हैं होते हैं जिनकी कोई गिनती नहीं है। फ़िलहाल जो हमें पसंद आया मैं उनकी सीड्स मंगा ली हूँ और आपको जो पसंद आते हैं आप उनकी सीड्स मंगा लीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं इन्हें कितने में ली हूँ और इनके क्या-क्या नाम हैं ये सब मैं आपको बताती हूँ। तो चलिए अब जो है मैं इनके नाम बता देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये है निमेसिया जिसे मैं पहली बार मंगाई हूँ। ये भी जिनिया है देखिए। तो फ्रेंड्स, कुछ मेरे गार्डन में पुराने हैं और कुछ ज़्यादा करके नए हैं। ये देखिए वेरबिना है, तो ये मेरे गार्डन में पहले भी लगे हुए थे। और ये देखिए स्टॉक है, देखिए देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और ये देखिए लार, लार्कस पर है देखिए। और ये है डांथस और ये ऑर्नामेंटल कैबेज है देखिए। और ये फ्लॉक्स है और ये पॉपी कैलिफोर्निया है और ये होलीहॉक है, ये हेलिक्राइसम है देखिए, ये अफ्रीकन मैरीगोल्ड है और ये देखिए स्वीट पी है और ये देखिए अंतर्हिनुम है और ये डेजी है, ये कॉस्मोस है और ये देखिए कैलेंडुला है और ये फ्रेंच मैरीगोल्ड है देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और ये देखिए डाइमोरफोथिका है देखिए। और ये देखिए मेसेम वरियंथमम है देखिए। और ये स्वीट विलियम है और ये पैंसी है देखिए। और ये नास्टोरियम है और ये है सबसे प्यारी पिटूनिया और ये मिक्स पिटूनिया है फ्रेंड्स, कई कलर में है।
और ये है डहलिया। तो फ्रेंड्स, इन सब को मैंने लिया है और अभी बाकी है इनकी सील्डिंग करना। तो धीरे धीरे मैं इन सब की सील्डिंग करूँगी और थोड़ा केयर भी करूँगी। जब ये थोड़े बड़े हो जाते हैं तब इन्हें निकाल कर दूसरे पॉट में लगाऊँगी। तो फ्रेंड्स, ये सब सर्दियों के बहुत ही खूबसूरत फूलों वाले सीड्स हैं और आपको एक और चीज़ मैं दिखाऊँगी जिसे मैंने इनके साथ परचेज किया है। तो फ्रेंड्स दिखाते हैं आपको। ये देखिए, मैंने सीडलिंग ट्रे लिया है। तो फ्रेंड्स, ये सब मैं पहली बार मंगा रही हूँ। देखिए, तो इसमें दस पीस है और सब में जो है उनचास होल हैं जिनमें मैं सीड को डालकर छोटे छोटे पौधे तैयार कर सकती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये सब जो है हमें टोटल डिलीवरी के साथ जो है चार सौ रुपये में पड़े हैं। देखिए, तो फ्रेंड्स, मैं पहली बार मंगाई हूँ और ऐसा है ना कि कोई भी काम हो, अगर शुरू शुरू में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स, फिर धीरे धीरे जब आदत पड़ जाती है तो उनके अंदर का डर भी ख़त्म हो जाता है और उन, उन्हें आदत हो जाती है पेड़ पौधे लगाने की। तो फ़िलहाल मैं इन दो चार पौधे फूलों वाले इनमें से मेरे यहाँ लगे हुए थे, बाकी जो है सब नए हैं। देखिए, सब नए हैं। तो मैं कोशिश करूँगी कि हमारे गार्डन में ये सब फूल खिलें। तो फ्रेंड्स, अगर आपने नहीं मंगाया है तो मंगा लीजिए, क्योंकि सीडलिंग का समय 15 सितंबर से 15 अक्टूबर तक बेस्ट होता है। तो आज तीन अक्टूबर है, तो फ्रेंड्स हो सकता है कि कल मैं इन सब की धीरे धीरे सीडलिंग कर लूँ। वैसे गार्डनिंग के काम में तो समय देना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, अब बारी आती है कि मैं इन्हें किस मिट्टी में ग्रो करूँगी। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है, हम इन्हें जो है बिल्कुल वेल्डन सॉइल में इनकी सीडलिंग करेंगे और उनमें जो है ऑर्गेनिक कंपोस्ट भी मिलाएँगे। तो फ्रेंड्स, ये जो कॉस्मोस आप देख रहे हैं, ये मेरे यहाँ अगली सीजन में लगे हुए थे और दो तीन कलर में थे। तो मैं कोलकाता से इनकी पौध लाई थी, लेकिन मैं बहुत ही खुश हूँ। आपको बता दूँ कि इनके रंग बिरंगे फूल देखकर, और बस अगर ये लग जाते हैं ना तो और भी ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये देखिए, मेरा जो सीडलिंग ट्रे है ना, तो मैं इसी में सभी सीड को ग्रो करूँगी और जब ये थोड़े बड़े हो जाते हैं तब मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं, धन्यवाद, बाय बाय।